स्वागत है आपका School Raj Theory में। आज हम आरंभ करने जा रहे हैं UNILearn मॉड्यूल 4 का सत्र 4.1। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 4.1 खंड, विषय की प्रकृति और स्वरूप, भाग एक। 4.1 में हम 7 खंड देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला खंड, खंड 1 है सत्र परिचय। इस पर क्लिक करेंगे। इसमें आपके सामने एक वीडियो की लिंक आएगी, इसको आपको वीडियो को पूरा देखना है। इसके बाद आप अगले खंड खोल पाएंगे। खंड 2 है उत्साही शिक्षकों की नवाचार कथाएं। इस पर क्लिक करेंगे और क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। पहला प्रश्न है, आपको क्या लगता है नीचे दिए गए कथनों में से आप किससे सहमत हैं? क्लिक कर कर इंगित करें। सीमा जी की बातें बिल्कुल सही हैं। प्रश्न नंबर 2 है, उत्तर लिखेंगे, सीमा जी बालकों में परीक्षा पास करने के साथ साथ कौशल विकास की बात कहना चाहती हैं। पढ़ाई को बालकों के परिवेश, दैनिक आवश्यकताओं से जोड़ते हुए उनमें कौशल का विकास करने होनी को करने वाली होनी चाहिए। प्रश्न नंबर 3 है, आंसर होगा, केवल परीक्षा में पास होना बालक के साथ नाइंसाफी है। यदि बालक उस पढ़ाई का उपयोग जीवन उपयोगी कार्यों में नवाचार लाने में वह नई टेक्निक के लिए ना कर सके। बढ़ते हैं अगले खंड की ओर। अगला खंड है सिद्धांत की बातें। सिद्धांत की बातों पर क्लिक करेंगे। आपके सामने 4 विषय आएंगे। हिंदी के शिक्षकगण हिंदी पर क्लिक कर क्विज को अटेम्प्ट करेंगे। आपके सामने 2 वीडियो आएंगे, ये 2 वीडियो देखने हैं आपको। उसके बाद आपको क्विज को अटेम्प्ट करना है। प्रश्न नंबर 1 है, नीचे 8 शिक्षण उद्देश्यों की सूची दी गई है, पहचानिए कौन से 6 शिक्षण उद्देश्य हिंदी विषय के शिक्षण के लिए हैं। सूचना लेखन, सहज अभिव्यक्ति और सुसंगत लेखन, सुनकर समझना और समझ के लिए समझ के साथ बढ़ना पढ़ना, समाचार पठन व विभिन्न रजिस्टरों पर नियंत्रण और सृजनात्मक सृजनात्मकता। आपको क्लिक करने हैं 6। प्रश्न नंबर 2 है, उत्तर होगा सुनकर समझना और समझ के साथ पढ़ना, विषय वस्तु को पढ़ते हुए अपने पिछले ज्ञान के साथ जोड़ कर रखना, सहज अभिव्यक्ति और सुसंगत लेखन, विचारों का सुसंगत ढंग से संयोजित करने की योग्यता, विभिन्न रजिस्टरों पर नियंत्रण, सृजनात्मकता आदि।
प्रश्न नंबर तीन है, उत्तर देखते हैं। सुनकर समझना और समझ के साथ पढ़ना में आप सेलेक्ट करेंगे। पाठ शीर्षक में दिए गए अभ्यास पाठ के समझपूर्वक पठन से संबंधित है, जबकि कुछ पाठों के साथ बातचीत के सुझाव हैं। अगला है सहज अभिव्यक्ति और सुसंगत लेखन में लिखेंगे पाठों के साथ अनुमान और कल्पना वाला। विभिन्न रजिस्टरों पर नियंत्रण में लिखेंगे तीनों कक्षाओं के पाठ हो छः, कक्षा छः, पाठ दो, तीन, पाँच, छः, सात, उन्नीस को देखें कि अभ्यासों के लिए सुझाव। सृजनात्मकता में लिखेंगे पाठों के साथ पाठों से आगे अनुमान व कल्पना आदि। बढ़ते हैं अगले सब्जेक्ट की ओर। सामाजिक विज्ञान के शिक्षकगण सामाजिक विज्ञान पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने दो वीडियो आएंगे, ये दोनों आपको वीडियो देखने हैं। उसके बाद आपको क्यूज को अटेम्प्ट करना है। प्रश्न नंबर एक है, नीचे आठ शिक्षण उद्देश्यों की सूची दी गई है, पहचानिए कौन से छह शिक्षण उद्देश्य सामाजिक विज्ञान के शिक्षण के लिए सही हैं। अवधारणाओं की समझ, विविधता की समझ, व्यवसायों की पहचान, संस्थाओं की भूमिका के बारे में जानकारी एकत्र करना, समालोचनात्मक समझ, जांच पड़ताल करना। प्रश्न नंबर दो है, उत्तर होगा जांच पड़ताल करना, अवधारणाओं की समझ, अवधारणाओं की समझ, समालोचनात्मक समझ, जांच पड़ताल करना व विविधता की समझ। ये आपको सिलेक्ट करने हैं। प्रश्न नंबर तीन में देखते हैं, अवधारणाओं की समझ में आप चेक करेंगे कक्षा छः से आठ के पाठ के बीच में ऐसे प्रश्न हैं जिनमें बच्चे अपने अनुभव साझा कर सकें। समालोचनात्मक समझ में लिखेंगे तीनों कक्षाओं के कुछ पाठ में इसके लिए अभ्यास और प्रश्न। विविधता की समझ में लिखेंगे कक्षा छः से आठों में ऐसी ठोस स्थितियाँ और उदाहरण दिए गए हैं, ये वाला आप चेक करेंगे। इसके बाद जांच पड़ताल करने में आप चेक करेंगे कुछ पाठों के बीच में ऐसे प्रश्न दिए गए हैं जिनके बारे में बच्चों की अवलोकन, साक्षात्कार या खोजना और अपनी राय लिखनी है। बढ़ते हैं अगले सब्जेक्ट की ओर। गणितीय शिक्षकगण गणित पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको दो वीडियो मिलेंगे, उसके बाद आपको क्यूज अटेम्प्ट करनी है। गणित में आपको वीडियो देखने के बाद क्यूज को अटेम्प्ट करना है। प्रश्न नंबर एक में लिखेंगे संक्रियाओं का प्रयोग, अमूर्त विचारों के साथ कार्य करना, संख्यात्मकता, विश्लेषण एवं तार्किक निष्कर्षों तक पहुंचना, ग्राफिक निरूपण, आकृतियों का परिमाप मापन। प्रश्न नंबर दो में लिखेंगे संख्यात्मकता, विश्लेषण एवं तार्किक निष्कर्षों तक पहुंचना, ग्राफिक निरूपण व अमूर्त विचारों के साथ कार्य करना। प्रश्न नंबर तीन में उत्तर देखते हैं। संख्यात्मकता में कक्षा छः पाठ तीन, कक्षा आठ पाठ सोलह, संख्याओं के साथ खेलना, संख्याओं के साथ विभिन्न तरीकों से मज़ेदार पैटर्न निकालना, ढूंढना और समझना। तार्किक निष्कर्षों तक पहुंचने में लिखेंगे कक्षा सात में पाठ चार में इस बारे में दिया गया है। अमूर्त विचारों के साथ काम करना में लिखेंगे कक्षा छः पाठ ग्यारह में संख्याओं को संख्याओं के अलग अलग तरीकों से पैटर्न और विविध संबंध समझाना और पूर्व तैयारी का अहम हिस्सा है। ग्राफिक निरूपण में कक्षा छः पाठ नौ, सात में पाठ तीन, आठ में पाँच पाँच। बढ़ते हैं अगले सब्जेक्ट की ओर। विज्ञान के शिक्षकगण विज्ञान पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने वीडियो आएगा। वीडियो देखने के बाद आपको क्विज को अटेम्प्ट करना है। प्रश्न नंबर एक में लिखेंगे प्राकृतिक जिज्ञासा और रचनात्मकता, विज्ञान की अवधारणाओं का विकास, विज्ञान की विधि, मॉडल का निर्माण, सर्जन और सत्यापन, वर्गीकरण एवं समूहीकरण। प्रश्न नंबर दो में लिखेंगे प्राकृतिक जिज्ञासा और रचनात्मकता, सर्जन और सत्यापन, विज्ञान की विधि। इसमें सही सही कौन कौन से होंगे? प्राकृतिक जिज्ञासा, रचनात्मकता, विज्ञान की अवधारणाओं का विकास, विज्ञान की विधि व सर्जन व सत्यापन। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर तीन में हम छाटेंगे सर्जन और सत्यापन में कक्षा सात पाठ पाँच, विज्ञान की विधि में लिखेंगे कक्षा सात पाठ नौ मृदा नौ पॉइंट तीन प्रकार नौ पॉइंट चार गुण नौ पॉइंट सात फसलें किसान। प्राकृतिक जिज्ञासा और रचनात्मकता लिखेंगे कक्षा सात पाठ चौदह विद्युत धारा और इसके प्रभाव। विज्ञान की अवधारणाओं का विकास में लिखेंगे हर पाठ में दिए गए पाँच छह क्रियाकलाप और संबंधित प्रश्नों के साथ मुख्य माध्यम से मुख्य अवधारणाओं से को उभारा गया है। बढ़ते हैं अगले खंड की ओर। खंड चार है व्यवहारिक नुस्खे। व्यवहारिक नुस्खे पर क्लिक करेंगे। व्यवहारिक नुस्खे में आपको कुछ लिखा गया है, वे पढ़ना है। उसके बाद आपको आपका सब्जेक्ट चूज करना है। हिंदी के शिक्षकगण हिंदी पर क्लिक करेंगे। प्रश्न नंबर एक है, शिक्षक ने पीछे पहचाने गए शिक्षण सिद्धांतों में से किन सिद्धांतों का पालन अपनी कक्षा के दौरान नहीं किया? सिद्धांत पर क्लिक करना है। विभिन्न शैलियों की और सामग्रियों का प्रयोग, सम, समृद्ध बातचीत का वातावरण भाषा सिखाने के लिए एक शर्त, जरूरी शर्त है। बच्चों की राय का महत्व व यांत्रिक। बढ़ते हैं अगले सब्जेक्ट की ओर। सामाजिक विज्ञान के शिक्षकगण सामाजिक विज्ञान पर क्लिक करके क्विज को अटेम्प्ट करेंगे। प्रश्न एक का उत्तर होगा, बच्चों में अपने अनुभव व्यवस्थित करके साझा करने की क्षमता होती है। विषय की समझ को गहरा करने के लिए अपने संदर्भ या उसके बाहर की वास्तविक समस्याओं से जूझने पर बच्चों पर की सक्रिय भागीदारी। जब बच्चे समूह में अपने विचार व्यक्त करते हैं तो उन्हें केवल साझा नहीं कर पाते हैं। बढ़ते हैं अगले सब्जेक्ट की ओर। व्यवहारिक नुस्खे में गणित के शिक्षकगण गणित पर क्लिक करके क्विज को अटेम्प्ट करेंगे।
प्रश्न नंबर एक है, उत्तर होगा गणित शिक्षण प्रक्रिया का अन्य महत्वपूर्ण तत्व गणितीय संप्रेषण, गणितीय शिक्षण वातावरण पर जोर, हर छात्र को सफलता की भावना के साथ सीखने की प्रक्रिया में शामिल करना, अनुमान और सन्निकटन। बढ़ते हैं अगले सब्जेक्ट की ओर। व्यवहारिक नुस्खे में विज्ञान के शिक्षकगण विज्ञान पर क्लिक करेंगे और क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। प्रश्न एक का उत्तर होगा मुख्य रूप से गतिविधि और प्रयोगों से वैज्ञानिक अवधारणाओं में पहुंचना, पर्यावरण और स्वास्थ्य पर अधिक जानना, आविष्कारिकशीलता, रचनात्मकता और खोजी क्षमता को प्रोत्साहन करना, सही भाषा डिजाइन और मात्रात्मक विवरण के कौशल द्वारा खोजबीन के कौशल को गहरा, पैना और मजबूत करना। बढ़ते हैं अगले खंड की ओर। पांचवा खंड है हमने सीखा समझा। क्लिक करेंगे और अपना सब्जेक्ट चुनेंगे। हिंदी के शिक्षकगण हिंदी पर क्लिक करके क्यूज का अटेम्प्ट करेंगे। प्रश्न नंबर एक में लिखेंगे निबंध पाठ के अभ्यासों पर प्रश्नोत्तर करना, होमवर्क का निर्देश देना। प्रश्न नंबर दो में लिखेंगे उसी पाठ के बार उसी पाठ को बार बार पढ़कर निबंध की विधि समझाना और प्रश्नोत्तर करना। बढ़ते हैं अगले सब्जेक्ट की ओर। सामाजिक विज्ञान के शिक्षकगण सामाजिक विज्ञान पर क्लिक करके क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। प्रश्न नंबर एक का उत्तर होगा पाठ को एक एक लाइन पढ़कर समझाना, होमवर्क का निर्देश देना। प्रश्न नंबर दो का उत्तर होगा बालकों को केवल पाठ पढ़कर समझाना और होमवर्क देना गलत था। बालकों को स्वावलोकन द्वारा देखे गए भूभाग और आसपास परिवेश में भ्रमण द्वारा जानकारी इकट्ठा करने का मौका देना। अगले खंड अगले सब्जेक्ट की ओर बढ़ते हैं। गणित के शिक्षकगण गणित पर क्लिक करके क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। प्रश्न नंबर एक का उत्तर है पिछली कक्षा का केवल याद दिलाना, उदाहरणों को पढ़कर समझने के लिए निर्देश देना, बोर्ड पर सवाल हल करके बच्चों से कॉपी कराना, बाकी सवालों को स्वयं हल करने के लिए कहना, दूसरे बच्चों से पूछने के लिए कहना। प्रश्न नंबर दो का उत्तर होगा बोर्ड पर सवाल करने करके नकल करवाना बिल्कुल नहीं करना चाहिए। पहले बालकों में अवधारणा का विकास समझ बनानी जरूरी है। बढ़ते हैं अगले सब्जेक्ट की ओर। विज्ञान के शिक्षकगण विज्ञान पर क्लिक करके क्यूज को अटेम्प्ट करेंगे। प्रश्न नंबर एक का उत्तर होगा पाठ के बारे में शुरुआती कथन, उपकरणों का स्वयं प्रदर्शन करके देखा दिखाना। प्रश्न नंबर दो का उत्तर होगा पाठ परिचय में शुरुआत कथन व स्वयं प्रयोग करके दिखाना बिल्कुल गलत था। प्रकाश के बारे में बालकों के स्वयं के अनुभव जानकर परिवेश में उपलब्ध संसाधनों साधनों से प्रयोग करवाकर आगे बढ़ना चाहिए। बढ़ते हैं अगले खंड की ओर। अगला खंड है पूरक कार्य, इस पर क्लिक करेंगे। अब इसमें क्यूज दी गई है, क्यूज को अटेम्प्ट करना है। प्रश्न एक है विषय वस्तु को स्थानीय परिवेश से जोड़ना, बालकों द्वारा खेल खेल में किए गए जाने वाली क्रियाकलाप को विषय वस्तु से जोड़ना तथा उनके अनुभव शेयर करना। प्रश्न नंबर दो का उत्तर होगा पाठ्य पुस्तक से आगे भी बालकों में कुछ अभिवृत्तियां व कौशल छिपे होते हैं जिनको उभार कर समाज के लिए उपयोगी बना सकते हैं। प्रश्न नंबर तीन में केवल अपनी राय, पहले में लिखेंगे केवल अपनी राय बालकों पर नहीं थोपेंगे, केवल पाठ पढ़कर समझने पर जोर नहीं देंगे। प्रश्न नंबर दो में लिखेंगे बच्चों के अनुभव को जोड़कर परिवेश में उपलब्ध संसाधनों व उचित उपयोग करवाकर पाठ्य पुस्तकों के अलावा शिक्षण सामग्री का उपयोग करवाकर। प्रश्न नंबर चार में लिखेंगे पहला, बालकों को स्वयं प्रयोग करके दिखाना और केवल पुस्तक का प्रयोग। बढ़ते हैं अगला खंड मेंटर्स के लिए है। मेंटर्स गन, इसे देख सकते हैं। हमने पूरी क्यूज हर विषय के साथ सॉल्व की है। इसी प्रकार आगे भी करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।